वेल्कम एव्रिवन कैसे आप लोग मेरे लगते जिगरो सो फाइनली आज की जो वीडियो है वो है हमारी जो रोयल इंफिल्ड का नया मॉडल लाउंच हुआ है 350 में अलियर इट वस लाउंच इन पेगस एडिशन जो हमारा आया था पांसो सिसी वाला वर्ड वार एडिशन जिसे उन्होंने बोला था तो उस ताइम यह बोला गया था कि यह मॉडल दुबारा लाउंच नहीं होगा बट स्टेल 350 में कंपनी ने दुबारा से सेम वही मॉडल लाउंच कर दिया है विद एबी एस राइट जैसे कि आप देख सकते हो इस पे जो इसका यह टैंक है टैंक में नए ग्रैफिक्स हैं पहले जैसे रॉयल इंफिल लिखा रहता था तो उसके जगह इन्होंने यह राउंड बैज इन्होंने यहां पर लगाया है चीक है और यह वही सीरीज टैंक पर प्रिंट की गई है जो वर्लवर वाली सीरीज थी और उसके बाद यह ग्लास फ्रेंट में यह इस विंट स्क्रीन दी गई है यह स्पेसिफिक्ली विएसे असेसरी में वेलबल है मॉडल के साथ नहीं है तो जिसको मतलब अच्छा लगे वो कंपनी से लगा सकता है इट विल कॉस्टी अराउंड 6,000 सो बहुत अच्छी खूबसूरत बाइक लग रही है इसको लगाने के बाद इसके साथ यह प्यारा सा हेलमिट जो फ्री आता है कंपनी ने अब मेंडेट लगा हुआ है और यह इसके ग्रैफिक्स हैं बहुत ही खूबसूरती के साथ मिट फिनिश में यह सारे के सारे ग्रैफिक्स प्रिंटेड है इसके उपर बहुत प्यारी लग रही है और ऐसे ही इसके रियर में यह ड्यूल चैनल रियर में भी इसका डिस्क ब्रेक है और यहा इसके मीटर में जो चिंजिस हुए हैं, एम का मीटर हटाके अब यहां पर फ्यूल मीटर मतलब अगर आपका फ्यूल कम होगा तो उसमें लाइट जल जाएगी और सेकेंड आपका जो ABS है वो अन है या नहीं है तो उसकी लाइट उसमें जलती रहती है इनकेस अगर आपका ABS कम अग्याएट नहीं है थाँछ क्यार नहीं हीजियए अग्याएट उसम्स्रीज कर देदाव शर्चा उसम्स्राइट नहीं है जो क्याएट यह जिव कि विए?